नमस्कार भाई, जय हिंद। कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे। तो भाई आज से आगाज़ होने जा रहा है इस वोकेबलरी नाश्ते का DAY 1 का। तो ये आज इसका DAY 1 है। आज से ये आपको अनंत काल तक मिलती रहेगी, इन्फिनिटी तक मिलती रहेगी, जब भी मेरे होगी, जब भी तक मेरे मेरे पास टाइम होगा बनाने का। पर हाँ, अभी पाँच छः महीने तो ये कंटिन्यू रहेगी, जिससे आपका आने वाले सी जी एल एग्ज़ाम तक ये आपको हेल्प करेगी। तो भाई अब इस वोकेबलरी नाश्ते में जिसको नहीं पता क्या क्या होने वाला है, इसमें आपके बीस वर्ड होने वाले हैं, जो कि कुल मिला के आपके चालीस पचास हो जाएंगे सारे एंटोनिम साइनो मिला के, और आपके पांच ईडियम होने वाले हैं, और पांच आपके वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, और एक आपका ग्रामर का रूल होने वाला है। और ये सारी चीज़ हम कोशिश करेंगे कि पच्चीस से तीस मिनट के अंदर हमारा हो जाए। तो चलो भाई शुरू करते हैं अपना पहला लेक्चर लेके गणपति महाराज का नाम। आज सोमवार का दिन है, ओम नमः शिवाय, जय माँ सरस्वती। चलो भाई शुरू करते हैं, राधे राधे। भाई ये हमारे पहला वर्ड, भाई टाइम वेस्ट नहीं करेंगे यार, ठीक है। भाई ये हमारा पहला वर्ड है, इसमें जिसके आगे ए वर्ड लगाओ उसका मतलब होता है नॉट। पहले तो मैं आपको ये बता दूं, ये एक प्रीफिक्स होता है जो ए जिसके आगे लगाओ नॉट, बट इस वर्ड में वो काम नहीं कर रहा। अबिज्मल का मतलब होता है एक्सट्रीमली बैड, मतलब कुछ बहुत ही ज़्यादा गंदा हुआ हो, जैसे एबिज्मल सिचुएशन हो जाती है, बहुत ज़्यादा गंदा गंदी सिचुएशन हो जाती है। इसका सिनोनिम है टेरेबल और ग्लूमी। ग्लूमी भाई आपका एसएससी के बहुत एग्जाम में पूछा गया है, और इसको देखने में पढ़ने में ये लगता है कि जैसे ये हैप्पी से सिनोनिम करता है तो हमें लगता है इसका मतलब होता है खुशी, बट भाई ग्लूमी का मतलब होता है सैड, और इसका एंटोनिम होता है सुपर्ब। हमारा सेकंड वर्ड है भाई अबिज। इसमें अ का मतलब है नॉट और बिज का मतलब है बेस। इसका मतलब हो गया विदाउट बेस। विदाउट बेस एक ऐसा गड्ढा या एक ऐसी जगह जिसका बेस ना हो। जैसे आप किसी वेल में देखें, जिसकी कुएं में देखें आप, जिसका आपको उसका बेस ना दिख रहा हो, तो आप उसे एबिस कह सकते हैं। हमारा आगे के वर्ड है भाई ए कॉर्पस। ए कॉर्पस, इसमें ए का मतलब है नॉट और कॉर्प का मतलब होता है, कॉर्प का मतलब होता है फ्रूट, ठीक है भाई, फ्रूट। इसका मतलब हो गया आपका नॉट प्रोड्यूसिंग फ्रूट, मतलब बंजर, ऐसी जमीन जो बंजर हो या ऐसा पेड़ जो बंजर हो जो फ्रूट ना दे रहा हो। इसका सिनोनिम है आपका स्टेराइल और आपका बैरन और आपका इनफर्टाइल। बैरन भी बहुत ज़्यादा एसएससी एग्जाम में पूछा जाता है। इसका मतलब होता है भाई आपका नॉन फर्टाइल जगह या पेड़ जो भी हो। इसका एंटोनिम होता है भाई फ्रूटफुल, जो हमें फ्रूट दे रहा हो या जो हमें कुछ प्रोड्यूस करके दे रहा हो। फोर्थ वर्ड है हमारा असेंट्रिक। अ मीन्स नॉट और सेंट्रिक मीन्स विदाउट सेंटर, कोई ऐसी चीज़ जिसका सेंटर ना हो। भाई आप अगर रूट वर्ड से याद करने की कोशिश करोगे तो आपको जल्दी इन सब के मीनिंग याद होंगे। अ आपको जहाँ लगा मिले मतलब प्रोबेबली उसका मतलब नॉट ही होता है। अ मीन्स नॉट और सेंट्रिक मतलब विदाउट सेंटर। तो आप इससे ऐसे <clears throat> तुक्के लगाने में भी आपके ये बहुत हेल्प करेगा।
पांचवा वर्ड है हमारा असेफलस। अ, इसके थोड़े प्रोनाउंसिएशन पर ध्यान देना। अ सेफलस, अ मीन्स नॉट और सेफलस मीन्स, सेफल मीन्स होता है हेड, हेड। अब इसमें हेड आप अपने सिर वाला भी ले सकते हैं, खोपड़ी वाला भी ले सकते हैं, और एक हेड इसमें लीडर वाला भी हो सकता है, हैविंग नो लीडर। जैसे हमारी जो 1857 की जो क्रांति थी वो हमारी एसेफलस थी, लीडरलेस था वो, उसमें कोई लीडर नहीं था और इसलिए ही हम उसको हार भी गए थे। और दूसरा इसका मतलब हो सकता है हैविंग नो हेड। जैसे आप किसी आपने बायोलॉजी लैब में जाएं, आप वहाँ पर स्केलेटन देखें और उसकी आप खोपड़ी निकाल लें, तो वो जो खोपड़ी बिना, बिना खोपड़ी के जो स्केलेटन होगा वो होगा असेफलस स्केलेटन। ठीक है भाई, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड पे, अ क्रोमैटिक। क्रोम का मतलब होता है भाई कलर, यहाँ क्रोम का मतलब है कलर, मतलब विदाउट कलर, कोई चीज़ विदाउट कलर हो, जैसे हमारा स्काई वो विदाउट कलर होता है, बट वो स्कैटरिंग की वजह से हमें ब्लू नज़र आता है। हमारा एटमॉस्फेयर ब्लैक होता है, ऐसे अक्रोमेटिक मतलब विदाउट कलर। सेवन्थ वर्ड है हमारा एग्नोसिया। एग्नोस, ए मीन्स नॉट और ग्नोस का मतलब होता है, ये ग्नोस का मतलब होता है भाई नॉलेज। ये सब आपके रूट वर्ड हैं भाई, इनको ध्यान रखना, कहीं ग्नोस कहीं और भी आ जाए तो। ग्नोस का मतलब होता है knowledge. Inability to recognise thing, ये एक भाई बीमारी हो जाती है एग्नोसिया, थिंग्स, और आप आगे इसमें ह्यूमन भी कर सकते हैं ऐड। इस बीमारी में बंदा किसी वस्तु को या किसी आदमी को पहचानने की उसकी इतनी क्षमता नहीं रहती कि वो उन्हें पहचान सके, तो उस बीमारी को बोलते हैं agnosia, inability to recognise thing. भाई कॉपी पेन लेके बैठना अपने साथ, ये सारे वर्ड लिखते रहना ताकि आपको एंड में रिवीजन करने में कोई दिक्कत ना आए। वैसे मैं इसकी पीडीएफ भी आपको अपलोड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब कर बढ़ते हैं भाई अपने आगे। भाई तो हमारा एट्थ वर्ड है एडामेंट। ए मीन्स नॉट और adamant means without mind. Refusing to change one's mind, मतलब इसका मतलब है जिद्दी, जो अपने माइंड को चेंज करने से मना कर दे। जैसा कि आप इसके सिनोनिम में देख सकते हैं स्टबन, स्टेराइल और फिक्स्ड। स्टबन आपका जीडी 2022 में पूछा भी गया है। एडमेंट एकदम मतलब जिद्दी किस्म का कोई आदमी होता है ना, जो आप उसको कुछ भी बोलो ये करने की, वो कहेगा नहीं भाई मुझे ये करना ही नहीं है। मतलब refusing to change one's mind, अपने आप को बदलने से जो मना कर दे कि नहीं मैं ये करूँगा ही नहीं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एगोनिक। ए मीन्स नॉट और गॉन मीन्स एंगल। ये जो गॉन है इसका मतलब होता है एंगल।
विदाउट हैविंग एनी एंगल, किसी चीज़ का जिसका एंगल ना हो उसको हम बोलते हैं एगोनिक। नेक्स्ट चलते हैं भाई, अब आपको एगोनिक और एग्नोस्टिक में फ़र्क देखना है। आपका एगोनिक तो होता है विदाउट हैविंग एनी एंगल, और एग्नोस्टिक का मतलब होता है आपका who believes whether God exist और नॉट, जो लोग ये मानते हैं कि भगवान है या नहीं है। ये नकारात्मक नहीं है, मतलब ये अथीस्ट नहीं बोल सकते हम इन्हें, हम इन्हें अथीस्ट नहीं बोल सकते। जैसे एक भगवान को मानते हैं, एक भगवान को नहीं मानते, तो हम इन्हें वो लोग नहीं बोल सकते जो भगवान को नहीं मानते हैं, उनको हम अथीस्ट बोलते हैं। ये वो लोग हैं जो भगवान पे क्वेश्चन करते हैं कि भगवान है भी या नहीं, भगवान एग्जिस्ट भी करते हैं या नहीं, उनको हम बोलते हैं एग्नोस्टिक। नेक्स्ट वर्ड है हमारा अग्रेफिया, ए मीन्स नॉट, और यहाँ पे ग्राफ का रूट वर्ड होता है भाई राइट, ग्राफ का रूट वर्ड होता है राइट। इसको आपको ये आपको रूट वर्ड देखने को मिलेगा लेक्सिकोग्राफर में, कार्टोग्राफर में। क्राफर मीन्स लाइट, इसका मतलब होता है loss of ability to write. A means not और ग्राफ मीन्स राइट, मतलब जो अपनी दिखने की क्षमता भूल चुका हो या जिसको लिखना आता ही ना हो, loss of ability to write. Next है हमारा अवतार। अवतार आपकी मूवी भी है जिसमें वो नीले नीले से आदमी है, और अवतार का मतलब होता है इनकारनेशन ऑफ गॉड। जब भगवान पृथ्वी पे प्रकट होते हैं मनुष्य रूप लेके, उसको बोलते हैं अवतार। जैसे हमारे श्री कृष्ण प्रकट हुए थे और हमारे राम प्रकट हुए थे, तो वो श्री विष्णु भगवान के अवतार हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अलेक्सिया। लेक्स मीन्स होता है भाई रीड, ठीक है, लेक्स मीन्स होता है रीड और ए मीन्स नॉट, मतलब इनएबिलिटी टू रीड, जो बंदा रीड ना कर सके इसको हम बोलते हैं एलेक्सिया। मतलब जो बंदा रीड ना कर सके, मतलब जिसको ऐसी कोई बीमारी हो या जिसको रीड करना ना आता हो, उसको हम एलेक्सिया बोलेंगे। हमारा नेक्स्ट वर्ड है amnesia. Amnesia means loss of memory, A means not, और नेसिया, ये जो नेस का है इसका मतलब होता है मेमोरी। एमनेसिया ये भी एक भाई बीमारी होती है जिसमें लोग अपनी याददाश्त भूल जाते हैं, इसको हम एमनेसिया बोलते हैं। Amnesia means loss of memory. Amnesty, A means not, और इसमें है आपका pardon specially of a political offence और फॉरगिवनेस, मतलब किसी को माफ़ कर देना। एमनेस्टी मतलब होता है किसी को क्षमादान दे देना। जैसे हमारे आर्टिकल 72 में हमारे प्रेसिडेंट हमें क्षमादान की शक्ति होती है ना, पाँच टाइप के पार्डन होते हैं, मतलब पाँच टाइप का उसमें होता है, एक होता है हमारा पार्डन, एक रिप्राइव, एक रिस्पाइट, ऐसे करके पाँच होते हैं ना भाई। तो ये भी उसी प्रकार का है एमनेस्टी, जिसमें हम स्पेशली पॉलिटिकल ऑफेंसर्स जो होते हैं उनको पार्डन करते हैं, ठीक है, क्रिमिनल नहीं, पॉलिटिकल ऑफेंस को पार्डन देते हैं इसमें, इसका मतलब होता है एमनेस्टी।
Amorphous, a means not और मॉर्फ मीन्स शेप, मतलब without having having any definite shape, without having any definite form और शेप। इसका सिनोनिम है आपका फॉर्मलेस, शेपलेस। इसको हम गॉड के लिए भी यूज कर सकते हैं बिकॉज गॉड हमारे अमॉर्फस हैं। गॉड का कोई फॉर्म नहीं है, गॉड का कोई शेप नहीं है, बस वो हमने जैसे हमने अपनी पुरानी कथाओं में पढ़ा है, सुना है, हम उस उस हिसाब से भगवान की मूर्ति बना देते हैं, बट एक्चुअली में गॉड अमॉर्फस है, उसकी कोई फॉर्म नहीं है, उसका कोई शेप नहीं है। इसका एंटोनिम हो सकता है आपका डेफिनेट और शेप्ड, जिसकी किसी जिस किसी की कोई डेफिनेट शेप हो, किसी का कोई फिक्स आकार हो किसी का, उसको हम बोल सकते हैं डेफिनेट और शेप्ड, और उसका एंटोनिम हो जाएगा अमॉर्फस, मीन्स विदाउट शेप। अब अगला आता है भाई आपका अनेमिया। नेम मीन्स होता है भाई आपका ब्लड, ये जो आपका ब्लड है ना, ये नेम N A E M, इसके रूट वर्ड होता है नेम का blood. Am means not, not blood, meaning having a lack of blood. जिसके शरीर में खून की कमी होती है उसको बोलते हैं, इसको अनीमिया की बीमारी है। ये स्पेशली विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की वजह से होता है। अगर आप इसकी मेडिसिन वगैरह लेते हैं अच्छे से, या अगर आपकी डाइट भी अच्छी है तो भी आपको कभी अमनेसिया की दिक्कत नहीं आती है। अमनेसिया नहीं, सॉरी, अनीमिया। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एनएलगेसिया। एनएलगेसिया मीन्स होता है loss of ability to feel pain, जिसको हम एनेस्थीसिया देकर करते हैं। जैसे आप जब आपको पता होगा जब किसी को ऑपरेशन वगैरह होता है या किसी का माइनर ऑपरेशन भी होता है तो उसको एनेस्थीसिया दिया जाता है इतनी जगह में ताकि उसको वहाँ पे कोई चीज़ फील ना हो। तो उसी चीज़ को हम बोलते हैं loss of ability to feel pain. अगर आपका कहीं पे कोई माइनर ऑपरेशन करना है आपके हाथ पे, आपकी उंगली पे, तो डॉक्टर पहले आपको वहाँ पे एक इंजेक्शन लगा देता है एनेस्थीसिया का, जिससे आपको वहाँ पे किसी भी प्रकार का पेन फील नहीं होता। और जो इसको देता है उसको एनेस्थीसिया को एनेस्थेटिक बोलते हैं शायद, और इसी को हम बोलते हैं एनाल्गेसिया। तो ये एनेस्थीसिया का ही सिनोनिम है एनाल्गेसिया। और इसको नंबनेस भी बोलते हैं, मतलब कभी-कभी हमारा जो हाथ पैर सो सो जाते हैं ना, नंब हो जाते हैं, वहाँ पे भी हम कुछ भी करते नहीं तो वहाँ पे दर्द नहीं होता। तो इसी का सबका सिनोनिम है एनाल्गेसिया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा अनार्किस्ट। अनार्किस्ट एक ऐसा आदमी होता है जो लॉलेसनेस पसंद करता है अपनी स्टेट में, और इसी को हम अनार्की बोलते हैं। अनार्की मतलब government without having any leader, मतलब जहाँ कोई गवर्नमेंट नहीं होती, अनार अराजकता फैली हुई है, उसको अनार्किक स्टेट बोलते हैं। और उस आदमी को जो ये सब पसंद करता है उसको अनार्किस्ट बोलते हैं। ठीक है, अनार्की का मतलब होता है भाई अराजकता। ये सब जो आर्की वाले शब्द होते हैं ये सब गवर्नमेंट से रिलेटेड होते हैं।
नेक्स्ट हमारा वर्ड है anecdote. Anecdote means short amusing story. Short amusing story मतलब आपकी थोड़ी सी 10-15 मिनट की कोई स्टोरी हो, एकदम बढ़िया, जिसको आपको सुनने में अच्छा लगे, जिसमें सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा हो, वो होती है आपकी एनेक्डोट, मतलब शॉर्ट अम्यूजिंग स्टोरी। जैसे आजकल हमारे ये छोटे छोटे रील चल गई है ना, एक एक दो दो मिनट की रील चल गई है, शॉर्ट चल गए हैं, जिसमें बंदे पूरी कहानी बता देते हैं, तो वो हमारी एनेक्डोट हम उनको कह सकते हैं। भाई ये थे हमारे आज के 20 वर्ड। अगर आपको कोई दिक्कत लगी हो इसमें, आपको समझने में कोई दिक्कत आई हो, तो आप भाई बिल्कुल कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में इसको और सुधारने की कोशिश करूँगा। अब भाई मैं आपको एक बात बता दूं कि इंग्लिश के मेनली 3 कंपोनेंट होते हैं। हम्म, आपका एक होता है वोकैब, एक होता है आपका grammar और एक होता है आपके कॉम्प्रिहेंशन। अब वोकैब यहाँ से हो रही है, grammar का एक रूल मैं बता दूंगा आपको, ये 2-3 महीने में आपके पास 70 80 90 रूल हो जाएंगे जो इनफ होंगे। बट कॉम्प्रिहेंशन आप कहाँ से करेंगे भाई? कॉम्प्रिहेंशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है रीडिंग। अगर आप रीडिंग कर रहे हैं तो, तो रीडिंग आप न्यूज़पेपर की कर सकते हैं, जैसे द हिंदू की कर सकते हैं। और जिनको भाई द हिंदू नहीं मिलता पढ़ने के लिए, मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा द हिंदू, वहाँ से आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें और वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। ऑनलाइन बहुत मुश्किल से अवेलेबल होता है, बट हाँ मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दिया करूँगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप द हिंदू डेली पढ़ सकते हैं रोज़ का। और अगर आपको न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना तो आप भाई कोई बुक वगैरह भी पढ़ सकते हैं, जिससे आपका कॉम्प्रिहेंशन इंप्रूव हो। वोकैबुलरी तो आपका यहाँ से हो ही जाएगा। अब करते हैं भाई अपने 5 ईडियम एंड फ्रेजेस। 5 ईडियम एंड फ्रेजेस। तो पहला है भाई हमारा स्लैप ऑन द रिस्ट। किसी के रिस्ट पे स्लैप करना, इसका मतलब होता है माइल्ड पनिशमेंट, मतलब थोड़ी पनिशमेंट देके किसी को छोड़ देना, किसी को ज़्यादा कठोर पनिशमेंट ना देना, किसी को थोड़ी सी पनिशमेंट देना और फिर उसको छोड़ देना। इसका मतलब होता है स्लैप ऑन द रिस्ट। आप किसी को हाथ पे स्लैप, आप किसी को गाल पे स्लैप करेंगे तो उसको भाई ज़्यादा लगेगी, या आप किसी को उसकी रिस्ट पे स्लैप करेंगे तो उसको कम लगेगी। उसको, इसको ऐसे करके याद र-, रख सकते हैं कि अगर हम किसी की रिस्ट पे मारेंगे, रिस्ट मतलब होती है कलाई, कि अगर हम किसी को कलाई पे मारेंगे तो भाई कम लगेगी, तो मतलब ये होता है कम पनिशमेंट। नेक्स्ट हमारा body and soul. Body and soul मतलब होता है होली एंड इंटायरली, मतलब पूरी तरीके से आत्मसमर्पण का भाव, मतलब I love you body and solely, मतलब पूरे तरीके से मैं आपको होली और इंटायरली मैं आपसे प्यार करता हूँ। इसका मतलब होता है ये, मतलब अपने शरीर से और अपनी आत्मा से उसके प्रति समर्पित हो जाना, होली एंड इंटायरली।
नेक्स्ट है भाई to burns to burn one's finger, अपनी उंगली जला लेना। इसका मतलब होता है to suffer a loss by acting harshly. इससे आप ये याद, इसको आप ये कैसे याद कर सकते हैं, जैसे आपने कभी कुकिंग वगैरह की हो तो अगर आप जल्दबाजी में कुकिंग करें तो आप गरम गरम चीज़ों को छू लेते हैं, गरम पतीली छू ली, गरम आपने कढ़ाई छू ली, तो उससे आपकी उंगली जल जल जाती है। टू बर्न वंस फिंगर मतलब to suffer a loss by acting harshly, मतलब इसको हम हिंदी में कहेंगे जल्दी का काम शै-, शैतान का। आप कोई भी काम जल्दी में करते हैं तो वो अंततः जाकर नुकसान में बदल ही जाता है, इसलिए काम को आराम आराम से करें। नेक्स्ट है हमारा a shot in the dark. A shot in the dark मतलब randomly doing something without which outcome is unknown. इसको हिंदी में बोलते हैं हम अंधेरे में तीर चलाना। भाई हमने अंधेरे में कोई तीर चला दिया, हमें नहीं पता वो निशाने पे बैठेगा या नहीं बैठेगा। जैसे मैंने ये लेक्चर शुरू कर दिया, शॉट इन द डार्क है, मेरे को नहीं पता बच्चे सपोर्ट करेंगे नहीं करेंगे, बच्चों को पसंद आएगा नहीं आएगा, इसका आउटकम अननोन है, बट फिर भी मैं कंटिन्यू रहूँगा अपनी तरफ से। बस भाई यही होता है शॉट इन द डार्क। आप इसको हिंदी में भी अगर ट्रांसलेट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, अंधेरे में तीर चलाना, randomly doing something. Take your eye off the ball, to stop paying attention for a moment. भाई इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, जैसे इसका आप इसको पढ़ के देखो एक बार, take your eye off of the ball. जैसे आपने कभी क्रिकेट खेला हो और आपके पास कैच आ रही है, एक बड़ी ऊंची सी आपके पास कैच आ रही है, आपने उस कैच की तरफ अपनी आंखें बनाई हुई हैं और आप बीच में एक सेकंड के लिए अपनी आंख उस बॉल से हटा लो तो क्या होगा, कैच मिस हो जाएगी। तो इसका सेम मतलब है to stop paying attention for a moment. आपने किसी चीज़ पे थोड़े समय के लिए अटेंशन देना बंद कर दिया और वो काम खराब हो गया। Take your eye off the ball, इसका मतलब भाई ऐसे आप इसे याद कर सकते हो, टू स्टॉप पेइंग अटेंशन, मतलब आपने उस बॉल से आंख हटाई तो आपने उसको अटेंशन देना बंद किया और आपकी कैच छूट गई, इसका मतलब होता है ये। अब चलते हैं अपने पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पे। पहला है हमारा एस्ट्रोनॉमी। एस्ट्रोनॉमी मतलब होता है स्टडी ऑफ हेवनली बॉडीज। इसमें आपका रूट वर्ड है एस्टर। ये जो एस्टर आपका रूट वर्ड है ये होता है स्टार का, ठीक है भाई। तो कहीं भी आपको एस्टर दिखा मिले, जैसे एस्ट्रोनॉमी में होता है, जैसे आपका एस्ट्रोलॉजी में होता है, एस्ट्रोलॉजी लॉजी मतलब होता है स्टडी, स्टडी ऑफ स्टार्स। और एस्ट्रोनॉमी, नॉमी मीन्स मतलब होते हैं जो वहाँ घूमते हैं, एस्ट्रोनॉमर्स स्टार्स में जाते हैं, आपका मतलब हेवनली बॉडीज़ पे जाते हैं, मून पे जाते हैं, मार्स पे जाने की कोशिश है, ऐसे ये सब होते हैं हमारे एस्ट्रोनॉमर, जो एस्ट्रोनॉमी करते हैं वो एस्ट्रोनॉमर।
मिसोगैमिस्ट, मिसो मीन्स होता है भाई आपका हेट, ठीक है, कहीं भी आपको मिसो लिखा मिले तो मिसो मीन्स होता है हेट, और गैमी मीन्स होता है marriage, one who hates marriage, जिनको शादी से नफरत है। और अगर इसी की जगह आपका मिसोजिनिस्ट लिखा आ जाए तो जिनी का मतलब होता है आपका woman, one who hates women. Miso आप बस याद रखना, आपको कहीं भी मिसो लिखा दिखे मतलब होता है भाई हेट। अब अगला है आपका कॉन्स्क्रिप्शन। कॉन्स्क्रिप्शन मतलब होता है कंपलसरी इनलिस्टमेंट फॉर आर्मी। भाई ये सारे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन और ईडियम ये आपके CHSL 2022 के हैं सारे, मतलब ये कहीं से भी उठा के नहीं ला ला रहा हूँ मैं, सारे आपके प्रीवियस ईयर हैं ये, ठीक है। ये जब खत्म हो जाएंगे तो नेक्स्ट एग्जाम के शुरू होंगे। अभी ये CHSL 2022 के हैं जो आपके आने वाले CHSL के लिए बहुत काम आएंगे। कंपलसरी इनलिस्टमेंट फॉर आर्मी, जैसे ये हमारे कंट्री में तो नहीं होता, बट हाँ बाहर की कंट्री में ये कंपलसरी है कि हर जवान बच्चे को एक या दो साल आर्मी में देने ही होते हैं। जैसे आपने बीच में एक दो महीने पहले न्यूज़ सुनी होगी कि ये के पॉप जो है, पता नहीं मुझे कहाँ का है, इस कोरिया का है मेरे ख्याल, साउथ कोरिया का है ये के पॉप, इसमें से एक इसका मेंबर गया था आर्मी के लिए, तो वो कॉन्स्क्रिप्शन ही होता है। मतलब आप चाहे भाई कितने भी अमीर आदमी हो, कितने भी गरीब आदमी हो, आपको कंपलसरी जो आर्मी में एक दो साल की सर्विस है वो देनी ही पड़ती है। नेक्स्ट है हमारा nephrology. Nephrology means study of kidney. अगर आपने बायो पढ़ी हो तो आपको पता होगा हमारे नेफ्रॉन जो होते हैं वो किडनी में होते हैं, जो हमारा खून साफ करते हैं। तो अगर आपको इतनी भी चीज़ पता होती है तो आप इसको आसानी से लगा देते हैं, nephrology means study of kidney. Next है हमारा वॉलेंटियर। वॉलेंटियर मीन्स होता है one who offer one service without being force, जो अपनी सर्विस को बिना किसी दबाव के और बिना किसी पैसों के लालच के करता है वो होते हैं वॉलेंटियर। जैसे आप कभी भंडारे में गए हो, वहाँ आपने सेवा करवाई हो, आपने कभी पूरी बंटवा दी हो या आपने कभी सब्जी बंटवा दी हो, तो वो वहाँ आप जाके वॉलंटियर कर रहे हैं अपनी खुद की इच्छा से, बिना किसी पैसे के और बिना किसी फोर्स के, वहाँ आप अपनी इच्छा से वॉलंटियर कर रहे हैं। जैसे अगर आप दिल्ली से हो तो आपको पता होगा सिविल, सिविल डिफेंस वॉलंटियर होते हैं, सिविल डिफेंस वॉलंटियर, उनको तो पैसे मिलते हैं पर वॉलंटियरों को जनरली पैसे नहीं मिलते। जैसे भंडारे का एग्जाम्पल भाई बेस्ट एग्जाम्पल है, आप भंडारे में जाओ पूरी सब्जी बट बंटवा दो तो हाँ वहाँ आप वॉलंटियर बन के आ गए, ठीक है। तो ये थे हमारे आज की वोकेबलरी, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन और सब चीज़ हमारी हो गई है। अब मैं आता हूँ आपको ग्रामर का एक रूल पे। आज का हमारा ग्रामर का रूल है भाई which versus that, which and that. Which कहाँ यूज़ होता है और डैट कहाँ यूज़ होता है। अगर आपको पता है तो बहुत बढ़िया बात है भाई, नहीं पता तो अब आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि भाई जो विच है वो नॉन लिविंग थिंग्स के लिए यूज़ होता है, नॉन लिविंग के लिए, और डैट आपका यूनि-, यूनिवर्सल है, वो कहीं भी यूज़ हो जाता है, ठीक है। डैट आपका यूनिवर्सल है। नॉन लिविंग के लिए विच यूज़ होता है और हमारा लिविंग के लिए यूज़ होता है हु और हुम।
हु और हुम जो होते हैं, जो हमारा कल के लेक्चर में आ रहेंगे, वो होते हैं भाई हमारे लिविंग थिंग के लिए, ठीक है। वो ये हु और हुम मैं आपको कल बताऊंगा, जैसे मैं आज आपको विच और डैट बता रहा हूँ। अब मैं आपको उसका एक एग्जांपल देता हूँ। I have a phone dash has 200 megapixel camera. अब यहाँ पे तो मैंने विच लिख रखा है, बट यहाँ पे आपके पास हु भी आ जाएगा और हुम भी आ जाएगा और एक ऑप्शन में आपके पास विच भी आ जाएगा। तो अब आपको उसमें से चूज़ करना होगा। और यहाँ पे आपका डैट भी आ जाएगा। डैट और विच एक साथ कभी ऑप्शन में नहीं आएंगे, क्योंकि यहाँ पे डैट भी सही होगा और यहाँ पे विच भी सही होगा। डैट मैंने आपको बताया यूनिवर्सल है, वो कहीं भी आ जाता है। I have a phone that has a 200 megapixel camera, ये भी सही होगा। और I have a phone which has a 200 megapixel camera, ये भी सही होगा। बट यह हूँ और हुम नहीं आएगा क्योंकि ये लिविंग थिंग के लिए यूज़ होते हैं। अब भाई एक स्पेसिफिक यूज़ है डैट का जो कहाँ होता है, जब हमारे एक लिविंग थिंग और एक नॉन लिविंग थिंग को हम कंबाइन करके बोलते हैं, वहाँ हमारा डैट का यूज़ होना कंपलसरी हो जाता है। जैसे I saw a girl and a bicycle dash you were talking of, मतलब आप एक लड़की और एक बाईसाइकिल की बात कर रहे थे। अब यहाँ नॉन लिविंग भी आ गया और यहाँ लिविंग भी आ गया। यहाँ हम हु लगाएं, विच लगाएं, अब यहाँ हम क्या लगाएं, तो जहाँ दोनों की कन्फ्यूजन हो जाती है वहाँ हम लगाते हैं भाई डैट। जहाँ आपका एक चीज़ नॉन लिविंग हो और आपकी एक चीज़ लिविंग हो, उस जगह हम लगाएंगे आपका डैट। ठीक है भाई, आप इससे सेंटेंस बना के देखना बहुत सारे, आप इसकी प्रैक्टिस करके देखना। बस अपनी एक चीज़ याद रखना कि आपका जो विच है वो नॉन लिविंग थिंग के लिए ही आएगा और हु और हुम आपके लिविंग थिंग के लिए आएंगे। तो आप अपना, अगर आपके पास ये ऑप्शन था तो आप इन दोनों को तो वैसे ही एलिमिनेट कर सकते थे और इन दोनों में से कोई एक देगा भाई, आपको दोनों नहीं, नहीं देगा, क्योंकि अगर वो दोनों देगा तो फिर उस पर ऑब्जेक्शन लग जाएगा, क्योंकि ये दोनों ही सही होंगे। ठीक है, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि विच हमारा नॉन लिविंग थिंग के लिए आएगा और डैट हमारा यूनिवर्सल है, वो किसी के भी साथ आ सकता है। इसमें से कोई कोई एक ही चीज़ देगा, अगर आपको वो विच ना दे डैट दे तो आपको डैट चूज़ करना है, नहीं तो आपको विच चूज़ करना है। ठीक है भाई, अगर अब भी आपकी कोई क्वेरी रह गई हो, आपको कुछ समझ ना आया हो, आप बेझिझक कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको 100% उस कमेंट का रिप्लाई करूंगा अगर जेन्युइन कमेंट होगा तो। ठीक है, तो भाई ये हमारा आज का पहला लेक्चर था, DAY 1 था। आपको कैसा लगा ज़रूर बताना भाई कमेंट में, अगर आपको अच्छा लगा हो ना लगा हो, कंटिन्यू रखूँ ना रखूँ, क्योंकि भाई मेरी भी बहुत ज़्यादा मेहनत जाती है इसमें। ये जो आपको पीपीटी आपने देखी, इसमें बनाने में कम से कम 2-3 घंटे लग-, लगते हैं भाई। तो हाँ, मेरे इतना टाइम जा रहा है, पर कोई नहीं, अगर आप लोगों को पसंद आएगी तो मैं कंटिन्यू रखूँगा। ठीक है, तो भाई यही था आज के लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती।